अभी हम मुजफ्फरपुर में हैं और आठ महीने से एक ऐसी सिंह नाम की लड़की लापता है और इसके लिए कई महीनों से लगातार लोग आवाज़ उठा रहे हैं। और जिस बिहार में सुशासन की बात कही जाती है ना, देख लीजिए बिहार के मुखिया जी, आपके राज्य में बेटी लापता हो चुकी है, पता ही नहीं चल रहा है कि बेटी गई कहाँ है। माँ, नाना जी, पिताजी दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, हर जगह पुलिस प्रशासन में जहाँ तक हो न्याय की गुहार लगा रहे हैं, लेकिन आज तक खाली हाथ है। आप कहते हैं बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, या चैलेंज करते होंगे कि बेटी बचा के दिखाओ या बेटी पढ़ा के दिखाओ, दोनों में से एक चीज़ भी पूरा नहीं होने देंगे। वही यहाँ जीता जागता उदाहरण मिल रहा है, क्योंकि आप हर रोज़ देखते होंगे बिहार में कहीं ना कहीं बेटियों के ऊपर, महिलाओं के ऊपर जो अत्याचार है किसी से छुपा नहीं है। आज उनके माताजी हैं, इनसे जानने का प्रयास करेंगे कि अभी तक जांच कहाँ तक पहुँच पाई है, प्रशासन की तरफ से क्या आश्वासन मिला है, क्या कह रहे हैं प्रशासन अभी तक?
प्रशासन क्या कहेगी, प्रशासन अब शांत है। हम लोग अब धरना प्रदर्शन की बात कर रहे हैं। हाई कोर्ट से उनको कहा गया है कि चार सप्ताह में आप रिपोर्ट दीजिए कि आप कहाँ तक अनुसंधान को ले गए हैं। और एसपी साहब अब क्या करते हैं, चार सप्ताह बाद ही पता चलेगा।
मतलब आप हर जगह न्याय की गुहार लगाते लगाते थक गए, तो अब अब धरना प्रदर्शन की बारी आ रही है। क्या लगता है धरना प्रदर्शन से न्याय मिल पाएगा?
कोशिश तो करनी ही चाहिए और कोशिश हम कर रहे हैं। हमको तो बेटी चाहिए हर हाल में, चाहे जिस रूप में वो मिले, धरना से मिले, शांतिपूर्ण मिले। कोशिश तो हम करेंगे जनता से यही कहने के लिए कि वो शांतिपूर्ण ही धरना करे तो ज़्यादा अच्छा है। लेकिन भीड़ के पास सोचने की शक्ति थोड़ी कम होती है। क्या होगा आगे हम नहीं कर सकते।
आपको डर जैसा भी लगता है, यहाँ अकेले रहते हैं, प्रशासन का कोई सुरक्षा नहीं है?
नहीं, डरे डरेंगे किससे? डरने की तो कहीं कोई बात ही नहीं, हमारा दुश्मन कोई है ही नहीं।
ऐसा नहीं लगता होगा कि आरोप जिसके ऊपर लग रहा है आप लगा रहे हैं या प्रशासन के द्वारा लगाया गया कि फलाने फलाने आदमी इस घटना में शामिल थे, और जैसे कि आप कह भी रहे हैं, तो ऐसा नहीं लगता कि अगर वो लोग फंसेंगे तो आपके ऊपर कुछ एक्शन आएगा उन लोग अपराधी लोगों का?
आएगा तो क्या होगा, आज हमारी बेटी गई, कल हम दो माँ बेटा रहते हैं, बूढ़े माता पिता मेरे साथ हैं, बहुत करेगा तो हम चारों को मारेगा। कम से कम समाज या प्रशासन ये तो देखेगी कि बेटी के लिए न्याय लड़ते लड़ते ये लोग ख़त्म हो गए।
और डरने की कहीं कोई बात नहीं है, डरेंगे तो फिर जिएंगे कैसे?
कहा जाता है कि बिहार में सुशासन का राज है, प्रशासन पूरी तरह एक्टिव है, इस घटना में कि कहाँ तक एक्टिव है?
कहीं कुछ एक्टिव नहीं है, केवल कहने के लिए,
केवल कहने के लिए है।
केवल कहने के लिए।
मुजफ्फरपुर में बहुत सारे संगठन हैं, बहुत सारे नेता भी हैं, एक दूसरे के प्रति द्वेष की भावना इसमें ज़्यादा देखा जा रहा है, क्योंकि बहुत सारे संगठन से हम बात, मेरे पास कॉल आया था, सबों का विचार हमने सुना, एक बैनर तले आना चाहिए और बेटी के न्याय के लिए आवाज़ बुलंद करना चाहिए। आपसे भी हम रिक्वेस्ट करेंगे, अन्य लोगों से भी कहेंगे कि आप उनसे कहिए कि मुजफ्फरपुर की बेटी बचाओ, बेटी को वापस लाओ, इस मुहिम से आप चलें, ना कि अपने अलग-अलग बैनर को ईगो लेकर के बने रहें। क्या कहिएगा, जो समाज के बहुत सारे संगठन हैं, सब अलग-अलग हिस्से में बंटकर काम कर रहे हैं।
नहीं, अलग होने से नहीं होगा। अलग होने से तो बात जहाँ से शुरू हुई वहीं पे जाके ख़त्म हो जाएगी। इसलिए एकजुट होने की ज़रूरत है हर किसी को। आज मेरे लिए एकजुट होइए, कल हम आपके लिए एकजुट होंगे, तब जा कर के यह लड़ाई लड़ी जा सकती है। अगर हम चाहेंगे कि नहीं अलग हम करें, वो चाहें अलग हम करें, इस तरह से नहीं होगा।
कैंडल मार्च बता रहे थे आप, धरना प्रदर्शन बता रहे थे, कितना तारीख को धरना प्रदर्शन है?
धरना प्रदर्शन पाँच तारीख को
धरना में कौन-कौन आ रहे हैं?
सर्व समाज,
मुजफ्फरपुर के सभी लोग या बिहार से?
बिहार के लोगों को भी आमंत्रण हम दे रहे हैं, जो इसमें आना चाहें उनका स्वागत है, जो इसमें भाग लेना चाहेंगे उनका स्वागत है।
बस आपको बेटी चाहिए, चाहे किन्हीं के सहयोग से मिले।
हाँ हाँ, किसी के भी सहयोग से मिले।
एक माँ बेचारी रो रो कर गुहार लगा रही है, कोई आए और हमें न्याय दिला दे, मुझे मेरी बेटी वापस दिला दे, लेकिन अभी तक तो ऐसा हुआ नहीं है। और देखिए धरना प्रदर्शन से क्या न्याय मिलता है, ये देखने वाली बात है। आगे भी अपडेट हम आप तक पहुंचाने का प्रयास करते रहेंगे। जैसे हम चार दिन पहले आए थे, आज फिर आए हैं और प्रशासन के तरफ को, हाईकोर्ट के तरफ से आदेश मिला है कि चार सप्ताह चार सप्ताह के भी अट्ठाईस अगस्त को
चार सप्ताह अट्ठाईस अगस्त को पूरा होता है, उस दिन प्रशासन का बुलाहट वहाँ है।
हाईकोर्ट में हाईकोर्ट में बुलाहट है कि आइए और जवाब दीजिए कि आज तक आप क्या कर रहे थे।
हाँ।
उम्मीद है इन लोगों को भी न्यायपालिका पे भरोसा है कि मुझे मेरी बेटी मिल जाएगी, इसी उम्मीद से जी रहे हैं, आगे सड़क पे लेकर के संघर्ष भी कर रहे हैं।
एक निवेदन और करेंगे कि बिहार के कप्तान जब मिले थे ना, तो पूरे बिहार में एक हलचल था कि बिहार के कप्तान मिले हैं, बिहार के लोगों को सुख चैन का नींद मिलेगा, लेकिन ऐसा अभी तक हुआ नहीं है। nitishkumar जी से निवेदन है, पूरे बिहार प्रशासनिक से निवेदन है, आप सभी कीजिए, उनको मेंशन कीजिए, टैग कीजिए, ताकि यह संदेश उन तक आसानी से पहुंच सके। संदेश तो पहुंच ही गई होगी, लेकिन उनका थोड़ा ध्यान इस घटना के ऊपर होने के बावजूद भी इग्नोर करते जा रहे हैं कि मैटर क्या है इसमें और किनका संलिप्तता है, ये तो मुझ सब हम सबको नहीं पता है, लेकिन उम्मीद करते हैं कि न्याय मिले इस परिवार को। आगे भी अपडेट आप तक देते रहेंगे। धन्यवाद।